आप पीछे देख सकते हैं, ये विराट कोहली जी हैं, उनके साथ में अविनाश जैन जी ये यही हैं, ठीक है।
हम्म।
बस थोड़ा सा एज का डिफरेंस आ जा रहा है।
एज का डिफरेंस।
हाँ, पीछे यहाँ पे आपको नितिन गडकरी जी दिख रहे हैं, यहाँ पे प्रियंका चोपड़ा जी हैं, लेकिन इस फोटो में प्रियंका चोपड़ा जी से कहीं ज़्यादा हैंडसम हमारे अविनाश जैन जी लग रहे हैं।
काफ़ी अफसोस हुआ इधर आने कुछ महिलाएँ अपनी जेब बेच के आई। किसी ने कुछ किया तो आप आइए।
सबके पास वो आज़ादी नहीं है जिस आज़ादी के साथ मैं कामयाब हो पाई।
हम्म, नाइस। जितना ज़्यादा हो सके हमारी वीडियोस को शेयर करिए, भले ही आपके लिए ये सिर्फ एक महज वीडियो हो सकती है, पर क्या पता आपका शेयर इस वीडियो को किसी एक ऐसे ज़रूरतमंद इंसान तक पहुंचा दे जिसे इस मायके की ज़रूरत है, क्योंकि उसे उसके मायके ने नहीं अपनाया। Hello everyone, welcome to our channel. सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया हमारी वीडियोस को इतना प्यार देने के लिए। आज हम आपको मिलवाएंगे हमारे गेस्ट से। आपने इनका नाम सुना ही होगा, ये बहुत ही मशहूर हैं btech pani puri wali के नाम से। तो सबसे पहले हम मैम का इंट्रोडक्शन सुनते हैं एंड उसके बाद फिर हम इनसे बातचीत करते हैं। तो अपने बारे में बताइए, आपकी, आपका क्या पूरा वेंचर है?
हरे कृष्णा दोस्तों, मेरा नाम है तापसी उपाध्याय और मुझे लोग btech pani puri wali के नाम से जानते हैं। हमारा जो ये कॉन्सेप्ट है, एक्चुअली हमने पानी पूरी से स्टार्ट किया था, लेकिन इसमें एक एम्बिशन है जिसमें हम कहते हैं कि हम स्वस्थ भारत बनाना चाहते हैं and that aims to create healthy options for people. मतलब हर एक इंसान को हेल्दी फूड की अवेलेबिलिटी हो पाए अफोर्डेबल प्राइसेस पे अक्रॉस the nation.
हम्म,
ये हमारी पूरी कोशिश है। Along the side we are also working towards women empowerment और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन।
हम्म,
काफ़ी सारी और भी चीज़ें चल रही हैं जो एक स्वस्थ भारत बनाने के लिए सिर्फ और सिर्फ लोगों को हेल्दी फूड अवेलेबल करवाने में ही नहीं, बल्कि हमारी प्रकृति के लिए, हमारे विमेन एम्पावर करने के लिए और भी कई सारी चीज़ों को बचाने के लिए, एनिमल वेलफेयर के लिए हम काम कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। अच्छा, तो बहुत सारा काम इन्होंने बताया।
हाँ,
वैसे आ, आपकी एज क्या है?
I am going on 22 और जब स्टार्ट किया था।
अच्छा, 22 साल की उम्र में बहुत सारा काम कर रहे हो, उसके लिए तो सबसे पहले congratulations and best of luck, दोनों चीज़ें।
Thank you.
अच्छा, आप आज फर्स्ट टाइम यहाँ पर आए हो maika sweet home में, तो इससे पहले आपने एनजीओ वर्ड सुना ही होगा। तो जब आप एनजीओ वर्ड आपने सुना था तो आपके दिमाग में क्या आता था?
हाँ बिल्कुल। एनजीओज बेसिकली जो मुझे पता है वो ये है, या मैंने कई बार कई जगह पे विज़िट भी किया है, तो उनका ये रहता है कि वो लोग सोशल वेलफेयर कर रहे होते हैं, ईदर कुछ बच्चों के लिए या फिर कुछ महिलाओं के लिए काम कर रहे होते हैं, कुछ ओल्ड एज के लिए काम कर रहे होते हैं, जो हमारे बहुत ही सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनके लिए काम कर रहे होते हैं।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हम्म, हम्म।
लेकिन यहाँ कुछ अलग ही लगा एनजीओ से जो कॉन्सेप्ट जुड़ा हुआ है, यहाँ का कॉन्सेप्ट उससे बहुत ही यूनिक लगा मुझे।
क्या इससे पहले आपने कोई, मतलब मैं बहुत लेमन टर्म्स में बात करूँगा, क्या इससे पहले आपने कभी कोई अनाथ आश्रम विजिट किया है?
हम्म। हाँ, मैंने किया है।
तो आप जब आप वहाँ पे गए थे तो आपका एक्सपीरियंस वहाँ पे क्या था और वहाँ के एक्सपीरियंस से ये एक्सपीरियंस कैसे डिफरेंट है?
ये एक्सपीरियंस काफ़ी ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा वेरी किया, क्योंकि एक बहुत यूनिक कॉन्सेप्ट अगर मैं बताऊं तो वो ये लगा कि यहाँ पे माँ के साथ, माँ अपने बच्चों के साथ रह सकते हैं, माँ के साथ बच्चे भी रह सकते हैं और प्रेग्नेंट वुमन भी यहाँ रह सकती हैं, और ना ही सिर्फ छोटी बच्ची बल्कि उनसे भी छोटे छोटे बच्चे जिनको इन्होंने चवन्नी अठन्नी नाम दिया हुआ है वो भी रह सकते हैं।
हम्म हम्म जी। हाँ। <laughs>
तो एक अगर वाइड एरिया में देखें, छोटे बहुत ही छोटी बच्ची से लेके प्रेग्नेंट वुमन और जो भी पीड़ित महिलाएं हैं डोमेस्टिक वायलेंस से या रेप से, उन सबको भी यहाँ पे हर तरह का शेल्टर और फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है।
मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे छः दिन से लेकर साठ साल की उम्र तक के लोग रह रहे हैं और बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है ये।
हम्म।
इसका नाम आप देखिए क्या रखा गया, maika.
Maika नाम रखा गया।
maika माँ का घर।
हम्म।
और ऊपर से ये आज हमारे साथ में बैठे हैं जो maika के फाउंडर हैं और मतलब इतना बेहतरीन काम कर रहे हैं ये, and still he is very grounded.
हम्म।
इनके बहुत सारे अपने वेंचर्स भी हैं। मैं आपको एक छोटी सी उसकी झलक दिखाता हूँ जो आप पीछे देख सकते हैं। ये विराट कोहली जी हैं, उनके साथ में अविनाश जैन जी, ये यही हैं, ठीक है।
हम्म।
बस थोड़ा सा एज का डिफरेंस आ जा रहा है।
एज का डिफरेंस।
हाँ, पीछे यहाँ पे आपको नितिन गडकरी जी दिख रहे हैं। यहाँ पे प्रियंका चोपड़ा जी हैं, लेकिन इस फोटो में प्रियंका चोपड़ा जी से कहीं ज़्यादा हैंडसम हमारे अविनाश जैन जी लग रहे हैं।
हमारे
तो इनकी आप ये अचीवमेंट देखिए कि इतना सब कुछ अपनी लाइफ में करने के बाद भी he is so dedicated towards Myka, माँ का घर, और उसका नाम कितना प्यारा रखा, sweet home.
हम्म। Sweet home Myka.
कि ये नहीं रखा कि अनाथ आश्रम नहीं बोलते हम इसको, माँ का घर।
हम्म हम्म हम्म। घर। हम्म।
तो ये कंसेप्ट यहाँ पे रहा है। आप मुझे ये बताइए कि जब आप यहाँ पर आए थे तो आपने क्योंकि गूगल किया था, इससे पहले आपको कुछ भी नहीं पता था, तो आपने जब गूगल पे देखा maika sweet home तो आपके दिमाग में क्या आया कि यार ये maika sweet home, क्योंकि बहुत यूनिक नेम है ये।
हम्म। नहीं, नहीं पता था यहाँ के बारे में। हम्म। यूनिक नेम है एक्चुअली। थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड में जाऊँ तो ये था, मैंने रिसेंटली, मैं वीगनिज्म को प्रमोट करती हूँ, I am vegan, non cruelty को फॉलो करती हूँ, and due to the reasons I switch to khadi lately.
ठीक है, हाँ जी। hmm hmm. okay. Hmm
और त्याग बहुत बड़ी चीज़ है, मैंने त्याग दिया बाकी सभी ब्रांड्स, बाकी सारे अदर जो भी हमारे क्लोथिंग ब्रांड्स या आप कहेंगे उनको, तो मैं उन सारे कपड़ों को जो मेरे रखे हुए थे, जो मैंने एक बार भी नहीं पहने, जो ऐसे ही त्याग दिए, उनको कहीं ना कहीं डोनेट करना चाहती थी या मैं उनको कहीं ना कहीं लोगों तक पहुंचाना चाहती थी शायद जिनको नहीं मिलते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो काफ़ी दिन से वो रखे हुए थे और मैं जाने की कोशिश कर रही थी बट मैं नहीं जा पा रही थी due to time lack.
Hmm hmm
But फिर आज मैंने गूगल किया, थोड़ा टाइम निकाल के चलते हैं।
ठीक है।
<laughs> गूगल किया नियरेस्ट नियरेस्ट एनजीओ डाला था या कुछ गर्ल्स के लिए डाला था, I am not sure क्या टाइप किया था, लेकिन मुझे एक मिला उस पर नंबर नहीं था, दूसरा मिला तो sweet home ही मैंने पढ़ा, पूरा नाम ही नहीं पढ़ा।
हाँ, हाँ। hmm. हम्म, हम्म। ठीक है।
I was इन सो हरी, पूरा नाम, नाम नहीं पढ़ा।
ठीक है।
ड्राइव कर रही थी मैं और देखा कि अच्छा ठीक है, सेकंड वाला डायल कर दिया, तो वो कार में पूरा आवाज़ आ रही थी और उन्होंने बोला कि आप आ जाइए, पाँच बजे हम विज़िट करवाते हैं, आप आ जाइए, जो भी आप लेके आएंगे हम तभी डिस्ट्रीब्यूट करवा देंगे।
ठीक है। हाँ, हाँ। ठीक है।
तो I was okay with that. उससे पहले मेरा थोड़ा शूट भी था, अपॉइंटमेंट थी, मैंने कहा तब तक हो जाएगा, सब वाइंड अप करके आज कर लेते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। ठीक है।
तो मैं सिर्फ उसी पर्पज़ के लिए यहाँ पे आई थी। आने के बाद पूरा नाम बाहर पढ़ा कि वहाँ पे maika लिखा हुआ है, तो वो थोड़ा मुझे, अ, सरप्राइजिंग लगा कि वाई maika.
ठीक है। हाँ जी। हम्म, हम्म।
फिर अंदर आने के बाद देखा तो वाई maika पता चला।
हम्म, हम्म। यहाँ पे ना मैं धन्यवाद करना चाहूँगा जो हमारी ऑडियंस है उनका भी, कि उन्होंने maika को इतना प्यार दिया कि आज maika sweet home को गूगल पे सर्च करने के बाद उसकी रैंकिंग इतनी ऊपर, क्योंकि हमने तो कोई एसईओ करवाया नहीं है, हम तो जी देखो एनजीओ हैं, और उसको इतना प्यार मिला, उसकी रैंकिंग आज इतनी ऊपर हो गई है कि जब आज लोग सर्च कर रहे हैं तो वो सबसे ऊपर आ रहा है। अच्छा, आप यहाँ पर आए, आप जब अंदर maika में जो यहाँ पे महिलाएं रह रही हैं वहाँ पे आप मिले होंगे उनसे, तो आपने देखा होगा वहाँ पे प्रेग्नेंट लेडीज़ भी हैं और एक शायद सर वो है जिनकी डिलीवरी भी शायद एक्सपेक्टेड है इसी मंथ।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
तो आपने जब वो सारा देखा तो आपके मतलब उस टाइम पे क्या आपको आया फील?
हम्म। वो तो मैं फीलिंग्स तो मैं नहीं बयां कर सकती हूँ <laughs> क्योंकि वो बहुत ही इमोशनल पार्ट था और I never expected such thing.
हम्म,
यहाँ पे आऊँगी तो ऐसा होगा, बस ये था आऊँगी और सबसे मिलूँगी, उनके लिए और भी खाने पीने की चीज़ें लेके आई वो सब दूंगी और हैप्पीली मैं वापस चली जाऊँगी।
हम्म, हम्म। हम्म,
लेकिन हैप्पीली तो नहीं, थोड़ा इमोशनली भी मैं वापस जाऊँगी। उनकी स्टोरी सुनी तो काफ़ी इमोशनल मैं हो गई सुनने के बाद।
हम्म, हम्म,
अ, समझ में आया कि ए-, एक ही शब्द, एक ही लाइन में मैं ऐसा कहूँगी कि सबके पास वो आज़ादी नहीं है जिस आज़ादी के साथ मैं कामयाब हो पाई।
हम्म, नाइस,
वो वहाँ पे मुझे जानने के लिए मिला, सबकी अलग-अलग स्टोरी लाइंस थी, बहुत ही इमोशनल पार्ट उनके साथ जुड़ा हुआ था और लगा कि बहुत कुछ हमारे समाज में करने की ज़रूरत है और ऐसे काफ़ी सारे maika होंगे तो ऐसी बहुत सारी महिलाओं को और भी ज़्यादा हेल्प या फिर एक अच्छा maika मिल पाएगा।
मिल पाएगा।
हम्म।
देखिए, आप एक एंटरप्रेन्योर हो, उसके साथ साथ इन्फ्लुएंसर भी हो, और एक जो रियल इन्फ्लुएंसर होता है ना, उसका यही काम होता है कि जितना प्यार उसको ऑडियंस ने दिया है उस प्यार को वो इस जगह पे इन्वेस्ट करे, ऐसी जगहों पे जाए और उनको समाज सेवा में वो एक्टिव हो।
हम्म। जी बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
आजकल इन्फ्लुएंसर क्या हो रहे हैं, उनके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं जी, फैशन वाले जी, हम घूमने जा रहे हैं, वो, वो सारी चीज़ें अपनी जगह ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं सोसाइटी के लिए भी कुछ करने की ज़रूरत है।
हम्म। हम्म। अपनी जगह ठीक है, करना ज़रूरी है।
और जो आप जैसे जो इन्फ्लुएंसर्स हैं वो जब ऐसी चीज़ों को प्रमोट करेंगे तो आपको देखकर डेफिनेटली जो आपकी ऑडियंस है वो भी एक्टिव होगी और इन सारी चीज़ों में पार्टिसिपेट करेंगे।
बिल्कुल। बदलाव आएगा, हाँ।
जो ये maika कंसेप्ट है ना, ये और कहीं पर भी नहीं है और इस सब के पीछे क्रेडिट मैंने बताया अविनाश जैन जी का है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और मैं बस आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप अपनी ऑडियंस को भी maika के बारे में बताइए, जो आपके नोन में लोग हैं।
हम्म। हम्म।
मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके ऑफिस, आपका इतना बड़ा ऑफिस है, आपके पैन इंडिया ऑफिसेज हैं, तो आप maika के बारे में उन सबको बताइए। आपके जो छोटे-छोटे फंक्शंस हैं, छोटी-छोटी खुशियाँ हैं, वो आप इन बच्चों के साथ सेलिब्रेट करने की कोशिश करिए।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। मैं ही नहीं, मैं तो एक बहुत ही छोटा सा एलिमेंट हूँ <laughs> इस इंडिया का, लेकिन बहुत सारे लोग हैं जो मुझसे भी ज़्यादा, जिनके पास सोर्सेज हैं, रिसोर्सेज हैं, जो इस चीज़ को और भी ज़्यादा आगे तक ले जा सकते हैं और बहुत सारे लोगों तक इसको पहुंचा सकते हैं। और मैं यही कोशिश करूँगी जो मुझसे जुड़े हुए हैं वो अपने से जुड़े हुए लोगों को आगे तक इसको पहुंचाएं। और जो भी महिला जिस भी चीज़ से पीड़ित है या किसी भी तरह की उसको कोई भी नीड है, वो maika में ज़रूर कांटेक्ट करें, उनकी वीडियो या फ़ोटो किसी भी तरह से शेयर करें, सो that कि वो इनको रेस्क्यू कर पाएँ। और जो भी आपका कंट्रीब्यूशन किसी भी तरह से हो सकता है वो आप अपनी तरफ से ज़रूर करें, क्योंकि ये भी एक हमारी लाइफ का पार्ट होना चाहिए, ना ही सिर्फ पैसा कमाना, फेम कमाना और अपनी खुद की पर्सनल लाइफ में इन्वॉल्व रहना। उससे थोड़ा बाहर भी निकल के देखें तो दुनिया बहुत खूबसूरत भी है और बहुत सेटिस्फैक्ट्री भी है। यहाँ आके मुझे बहुत ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिला।
मैं आप लोगों से यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आपका जो बहुत ज़्यादा बिजी और हेक्टिक स्केड्यूल है उसमें से थोड़ा सा वक्त निकालिए। एड्रेस यहाँ पे मेंशन्ड है, आप लोग यहाँ पर विज़िट करिए। बहुत से लोग कहते हैं कि दिल्ली बहुत दूर है। अगर जिनको लगता है कि दिल्ली बहुत ज़्यादा दूर है, क्योंकि हम दिल्ली में यहाँ पे नजफ़गढ़ में हैं, अगर आपको लगता है कि दिल्ली बहुत दूर है तो आप लोग ऑनलाइन भी अपना कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं।
हम्म।
हमारी बैंक डिटेल्स भी आ रही है, नीचे पेटीएम नंबर भी आ रहा है। और कुछ लोग पूछते हैं कि यार ये नजफ़गढ़, इसका तो हमने नाम ही नहीं सुना, नजफ़गढ़ कहाँ है?
हम्म।
तो मैं एक छोटा सा रेफरेंस देता हूँ कि हमारे इंडियन क्रिकेट टीम में बहुत ही फेमस खिलाड़ी हुआ करते थे, उनका नाम आप सब जानते होंगे, वीरेंद्र सहवाग। उनको नजफ़गढ़ का नवाब कहा जाता था।
वीरेंद्र सहवाग।
तो आपको ये आ गया होगा कि नजफ़गढ़ नाम यार कहीं सुना सुना लग रहा है, तो आपने ज़रूर इसको सुना होगा। अब एंड में मैं अविनाश जैन जी से रिक्वेस्ट करूँगा कि आप इसको कंक्लूड करिए।
आपने बहुत कुछ कहा और मैं मैडम का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। बहुत बिज़ी शेड्यूल में से कम समय में उन्होंने काफ़ी समय दिया और बिल्कुल जल्दबाजी नहीं दिखाई। और मैं जो भी ये वीडियो सुन रही है मेरी बहन, उनको अक्सर एक चीज़ रहती है, मैं यहाँ कैसे आऊँ। मैं बहन से यही कहूँगा, जो ट्रेन है, जो बस है, जिसमें मर्ज़ी बैठ जाइए। जो चीज़ सरकारी है वो हमारी है, जो सरकार है वो हमारी है। आपके पास टिकट के अगर पैसे नहीं भी हैं तो भी अगर आप किसी ट्रेन में बैठ जाएंगे, आप अपनी मजबूरी बताएंगे तो आपको वो टिकट का खुद अरेंज कर देंगे। आप दिल्ली स्टेशन पे उतरने के बाद आप नज़फ़गढ़ के लिए किसी भी सरकारी बस में बैठ जाइए, आपको यहाँ नज़फ़गढ़ पहुँचा देगी। आपके जेब में पैसे हैं या नहीं हैं, आपको कोई यहाँ तक आने के लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। मुझे काफ़ी अफसोस हुआ इधर आने कुछ महिलाएं अपनी पाजेब बेच के आई, किसी ने कुछ किया। तो आप आइए।
जो ये maika का कंसेप्ट है ना, ये बहुत यूनिक है। जब आप लोग यहाँ पर आएंगे ना तो आप लोग अपने ज़िंदगी, हम लोग परेशान किन चीज़ों पर हो जाते हैं, यार मेरा ब्रेकअप हो गया, यार मेरी जॉब नहीं लग रही, कल एग्ज़ाम है। हम इतनी छोटी छोटी चीज़ों पे ना हमें मरने के ख्याल आने लगते हैं। हम अपने आप को ये सोचते हैं कि यार मैं तो फेलियर हो गया। आप एक बार यहाँ आकर देखिए, आपको आपके जीवन की हर परेशानी बहुत छोटी लगेगी। ये दुनिया बहुत ज़्यादा छोटी है, लेकिन उससे बहुत ज़्यादा बड़े हैं लोगों के दुख और दर्द। आप यहाँ पर आइए। अगर आपको लगता है ना कि यार मेरी लाइफ में बहुत परेशानियाँ हैं, मैं ये नहीं कह रहा यहाँ रहने के लिए आइए, आपको सिर्फ ये भी लगता है ना कि मैं बहुत परेशान हूँ, मेरी लाइफ में बहुत परेशानियाँ हैं, तो भी मैं कहता हूँ आप यहाँ पे आकर देखिए। हमारे चैनल पर ऐसी ऐसी वीडियोज़ हैं ना जो आप सुनेंगे, जो आप देखेंगे ना, तो आपने जो ये मूवीज़ में आपने सुना है ना कि इतना होता है, ऐसे किसी के साथ गलत कर दिया, वो तो कुछ भी नहीं है। आप जब उनकी कहानियाँ सुनेंगे ना, आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्या कोई इतना बेकार भी हो सकता है। बस मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा कि जितना ज़्यादा हो सके हमारी वीडियोस को शेयर करिए। भले ही आपके लिए ये सिर्फ एक महज वीडियो हो सकती है, पर क्या पता आपका शेयर इस वीडियो को किसी एक ऐसे ज़रूरतमंद इंसान तक पहुंचा दे जिसे इस मायके की ज़रूरत है, क्योंकि उसे उसके मायके ने नहीं अपनाया। बहुत बहुत शुक्रिया।